बंधु नमस्कार। बंधु, जैसा कि आपको विदित है, हमारे पास में कोई अच्छा लेख, कोई पौराणिक कथा और कोई सनातन के संबंध में जो भी कोई हमारे पास में आता है, हम प्रयत्न करते हैं कि उसे हम हमारी आवाज़ दें। और इसी के साथ साथ हल्का फुल्का मनोरंजन भी करते रहते हैं ताकि बिल्कुल खुश रहें। इसी के अंतर्गत आज हमारे पास एक बहुत ही प्यारा सा लेख आया है। जी हाँ, लेख है कॉन्टैक्ट और कनेक्शन। साधु का न्यूयॉर्क में बड़े पत्रकार इंटरव्यू ले रहे थे। पत्रकार अपनी बात शुरू करते हुए, सर आपने अपने लास्ट लेक्चर में संपर्क अर्थात कॉन्टैक्ट और संयोग कनेक्शन के बारे में स्पीच दिया था, लेकिन ये बहुत कंफ्यूज करने वाला था, क्या आप इसे समझा सकते हैं? साधु महाराज मुस्कुराए और उन्होंने कुछ अलग पत्रकारों से ही पूछना शुरू कर दिया। आप न्यूयॉर्क से हैं? पत्रकार ने कहा, या संन्यासी, आपके घर में कौन कौन है? पत्रकार को लगा कि साधु उनका सवाल टालने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि उनका सवाल बहुत व्यक्तिगत और उसके सवाल के जवाब में अलग था। फिर भी पत्रकार बोला, मेरी माँ अब नहीं है, पिता हैं तथा तीन भाई और एक बहन है, सब शादीशुदा हैं। साधु ने चेहरे पे एक मुस्कान के साथ पूछा, आप अपने पिता से बात करते हैं? पत्रकार चेहरे से गुस्से में लगने लगा। साधु ने पूछा, आपने अपने फादर से लास्ट कब बात की? पत्रकार ने अपना गुस्सा दबाते हुए जवाब दिया, शायद एक महीने पहले। साधु ने पूछा, क्या आप भाई बहन अक्सर मिलते हैं? आप सब आखिर में कब मिले? एक परिवार की तरह। इस सवाल पर पत्रकार के माथे पर पसीना आ गया कि इंटरव्यू मैं ले रहा हूँ या ये साधु। ऐसा लगा साधु पत्रकार का इंटरव्यू ले रहा है। एक आह के साथ पत्रकार बोला, क्रिसमस पर दो साल पहले। साधु ने पूछा, कितने दिन आप सब साथ रहे? पत्रकार अपनी आँखों से निकले आंसुओं को पोंछते हुए बोला, तीन दिन। साधु ने कहा, कितना वक्त आप भाई बहनों ने अपने पिता के बिल्कुल करीब बैठकर गुजारा? पत्रकार हैरान और शर्मिंदा देखा और एक कागज पर कुछ लिखने लगा। साधु ने फिर पत्रकार से पूछा, क्या आपने पिता के साथ नाश्ता, लंच या डिनर लिया? क्या आपने अपने पिता से पूछा कि वो कैसे हैं? माता की मृत्यु के बाद उनका वक्त कैसे गुजर रहा है? साधु ने पत्रकार का हाथ पकड़ा और कहा, शर्मिंदा या दुखी मत होना, मुझे खेद है अगर मैंने आपको अनजाने में चोट पहुंचाई हो, लेकिन यही आपके सवाल का जवाब है, संपर्क और संजोग, कॉन्टैक्ट और कनेक्शन।
साधु ने कहा, पत्रकार महोदय, आप अपने पिता के सिर्फ़ संपर्क, कांटेक्ट में हैं, पर आपका उनसे कोई कनेक्शन, जुड़ाव नहीं है। You are not connected to him. आप अपने फादर से संपर्क में हैं पर जुड़े हुए नहीं। कनेक्शन हमेशा आत्मा से आत्मा का होता है, हार्ट से हार्ट का होता है। एक साथ बैठकर भोजन साझा करना और एक दूसरे की देखभाल करना, स्पर्श करना, हाथ मिलाना, आँखों का संपर्क होना, कुछ समय एक साथ बिताना होता है। आप अपने पिता, भाई और बहनों के संपर्क अर्थात कांटेक्ट में हैं, लेकिन आपका आपस में कोई जुड़ाव यानी कनेक्शन नहीं है। पत्रकार ने आँखें पहुँची और बोला, मुझे एक अच्छा और अविस्मरणीय सबक सिखाने के लिए आपका धन्यवाद। आज हमारे भारत देश की ये सच्चाई हो चली है। सबके हज़ारों संपर्क कांटेक्ट हैं, पर कोई कनेक्शन नहीं, कोई विचार विमर्श नहीं। हर आदमी अपनी नकली दुनिया में खोया हुआ है। वो साधु और कोई नहीं, स्वामी विवेकानंद जी थे, स्वामी विवेकानंद जी थे। जी हाँ बंधुओं, ये प्यारा सा लेख धर्म जागरण ग्रुप से आदरणीय श्री मुकेश जी तांबी के द्वारा हमें फॉरवर्ड किया गया था और इसमें हमने अपना स्वर दिया है। हम हैं आपके Puran Mal Pareek जवान भाई। जी हाँ बंधुओं, तो ये कैसा लगा कॉन्टैक्ट और कनेक्शन? जी हाँ बंधु, अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कीजिए ताकि हमारा हौसला बढ़े और हम आपको अच्छे से अच्छे लेख प्रेषित कर सकें। जय सनातन, जय श्री कृष्णा, राधे राधे।